तो दोस्तो अगर आप अपना करियर बैंकिंग सेक्टर में बनाना चाहते हैं और बैंकिंग सेक्टर की इस वक्त कोई अपॉर्चुनिटी सर्च आउट कर रहे हैं तो आपको बता दू कि ICICI Bank में अभी इस वक्त बहुत सारी recruitment आई है और यह जो recruitment है यह इंडिया की बहुत सारी locations पर है और आप सभी लोग यहां पर घर वैठे अपलाए कर सकते हैं तो आज की इस वीडियो में मैं आपको पूरी जानकारी देने वाली हूँ ICICI Bank की latest recruitment के बारे में जो की इंडिया की की बहुत सारी locations पर आई है तो आप यहां पर देखिए ICICI Bank की recruitment की डिटेल आप सभी के सामने यहां पर open up मैंने कर ली है तो आप सभी देखिए ICICI Bank की recruitment की detailed information मैंने यहां पर आप सभी के लिए open up कर ली है यह जो opportunity आप देख रहे हैं यह phone banking की profile पर है phone banking की profile पर आपको जो काम करना होगा वो आगे चल करके बताऊंगी लिकिन यह जो opportunity आपको दिखाई दे रही है यह गौहाटी और हैधराबाद में है आपको बता दू कि गौहाटी और हैदराबाद के साथ साथ यह opportunity और भी काफी सारी locations पर आई है exactly कौन कौन सी locations पर आई है ये भी आपको मैं बताने वाली हूँ तो बने रहीएगा लेकिन उससे पहले आपको बता दू कि यहाँ पर आपको काम क्या करना है तो यहाँ पर देखे आईसे इसे bank अभी जो है ऐसे individuals को ढूँड रही है ऐसे लोगों को ढूँड रही है जो कि उसके लिए phone banking officer या phone banking executive की profile पर काम कर सके जिसमें जो responsibilities आपको दी जाएंगी वो देखे यहाँ पर दी गई है Query Resolution Customized Solution Offering Beyond Our Values Providing 360-degree Banking Adherence to the Compliances मतलब कि अगर मैं आपको समझाओ अगर कोई customer की query है और वो आपको phone channel की द्वारा अपनी समस्या बता रहा है अपनी complaint बता रहा है तो उनको आपको resolve करना है इसके अलावा customer को जो solutions है जो जो customer को जो product की need है किसी को credit card की need है किसी को FD की need है तो जो customer को जिस चीज की need है वो product आपको उनको offer करनी है साथ ही साथ आईसे इसे bank की policy है जो उनके philosophy है उसको भी follow करना है इनकी जो other banking product है उसके बारे में भी customer को पूरी जानकारी देनी है इसके साथ साथ उनकी कोई complaint है और proper तरीके से complaint को solve करने के बाद उसका जो process होता है वो भी यहाँ पर आपको fulfill करना होगा अगर हम मैं आपको short में बताऊं इस detail के बारे में तो यहाँ पर जो भी customer आपको phone के द्वारा reach out करते हैं phone के द्वारा आईसे इसे bank को connect करते हैं उन phone का answer आपको जो है वो देना होगा अब वो phone आपको कोई complaints से related कर सकते हैं कोई product buy करने से related कर सकते हैं या कोई भी उनकी जो queries होती है उससे related कर सकते हैं तो simply यहाँ पर आपको जो है उनकी details को ध्यान में रखते हुए उनकी queries को solve करना है और उनको आईसे इसे bank के नए नए products के बारे में बताते जाना है ठीक है अब यहाँ पर दिखिए qualification की अगर हम बात करें तो दिखिए यहाँ पर graduation मागी गई है और अगर आपने engineering करी है तो अच्छी बात है otherwise आपने graduation से कोई भी degree ली है आपने B.com किया है B.B.E. किया है आप यहाँ पर apply कर सकती है communication skills की बात करें तो दिखिए यहाँ पर आपकी communication skills बोथ oral and written में अच्छी होनी चाहिए इसके अलावा customer service की जो skills होती है लोगों से किस तरीके से बात की जाती है customers को किस तरीके से handle किया जाता है इस चीज की भी knowledge आपको होनी चाहिए तो आप इसको read out कर सकते हैं और यहाँ पर देखिए salary के साथ-साथ अच्छे खासे benefit भी आपको दिये जा रहे है आपको यहाँ पर जो है opportunity for over time दी जा रही है banking sector में ऐसे कभी नहीं होता कि over time का पैसा अलग से में यहाँ पर इस profile पर यह दिया जा रहा है health and wellness की benefits भी दिये जा रहे है साथी साथ आपको यहाँ पर training programs और development programs में भी enroll करने का मौका मिलेगा opportunity यहाँ पर काफी अच्छी है growth opportunity आपको यहाँ पर मिलेगी और इसके साथ साथ आपको working environment में अच्छा मिलने वाला है तो आप यहाँ पर इसको भी read out कर सकते हैं और अब मैं आपको बता देती हूँ कि कहां कहां पर यह vacancies निकली है तो देखिए यहाँ पर मैंने आपको apply now का button दिया है जब देखिए आप इसको click करेंगे तो आप इनकी official website पर पहुंच जाएंगे देखिए इस vacancy के बारे में मुझे यहीं से पता चलाता इनकी official website से पूरी detailed information इस vacancy के बारे में यहाँ पर दी गई है और आपको बता दू कि इस शहर के अलावा भी आप कैसे दूसरे शहर में apply कर सकते हैं तो करियर के बटन पर जाएए apply now के बटन पर click कीजे और उसके बाद देखिए यहाँ पर first page पर बहुत सारी opportunity आपको देखने को मिल जाएगी अगर आपकी profile इन में से किसी opportunity में match करती है तो आप यहाँ पर apply कर सकते हैं यह vacancy मुंबई, हिद्राबाद, इसके साथ साथ चेन नई, काफी सारी locations पर आई है इसके साथ साथ कुछ हैसी भी vacancies है जो कि fresher candidate के लिए आई है तो जो कि आपको second page और third page पर देखने को मिल जाएगी थर्ड page पर आप देखिए कि यह vacancy गौर्टी हिद्राबाद के साथ साथ इन दौर मुंबई में है, चेन नई में है, इसके साथ साथ जैपूर में भी है अब आप जिस भी location में apply करना चाहते हैं देखिए fourth page भी यहाँ पर है, fifth page भी यहाँ पर है पर जिस भी location पर आप apply करना चाहते हैं, वहाँ पर click कीजिए पूरी retail information को आपको read out करना होगा और उसके बाद apply hair के button पर click करके यहाँ से आपको apply कर देना होगा तो guys, ICSA bank की latest job opportunity में जल्दी से जल्दी apply कीजिए आप सभी के लिए vacancy open है और हाँ हमारी channel को subscribe जरूर कीजिए